हेलो हाय नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, की हालचाल, कैसे आप लोग? मैं कुलदीप भंडारी स्वागत करता हूं आपका Vedantu's class ninth and ten channel पे। एंड आज के इस सेशन में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि कैसे आप दसवीं कक्षा में रह के आप लोग NDA के exam के लिए प्रिपेयर कर सकते हो, या जो बच्चे टेंथ का exam दे चुके हैं उनके लिए भी ये सेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि कैसे वो लोग NDA का exam के लिए प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो यार सबसे पहले बात करते हैं कि NDA है क्या चीज। बहुत सारे बच्चों को पता भी होगा और बहुत सारे बच्चों का सपना होता है कि NDA का exam क्रैक करना, है ना। So NDA is National Defence Academy का एक exam होता है जो यूपीएससी कंडक्ट करवाता है। अब ये exam होता क्या है इसके बारे में बात करते हैं। बहुत सारे बच्चों का सपना होता है और हमारे देश में जो बच्चे यूपी साइड के या फिर उत्तराखंड साइड के, बिहार साइड के और और भी बहुत सारे स्टेट्स के, बट इन स्टेट्स में मेजॉरिटी ऑफ द स्टूडेंट्स का जो सपना होता है, बच्चों का जो सपना होता है वो होता है पंजाब के बच्चे, राजस्थान के बच्चे, गुजरात के बच्चे, है ना, हिमाचल के बच्चे। तो इन बच्चों का सपना होता है कि यार हमें अपने देश के लिए कुछ करना है, है ना। या फिर आज के इंडिया के यूथ की अगर मैं बात करूं तो उनका सपना जो होता है, उनका एम सिर्फ इंजीनियरिंग और डॉक्टरी तक नहीं रह गया। उनका सपना है कि मैं अपने देश के लिए कुछ करूं, अपने देश की आर्मी को ज्वाइन करूं, अपने देश में एयरफोर्स को ज्वाइन करूं, नेवी में ज्वाइन करूं। तो कैसे आप लोग एयर एयरफोर्स, आर्मी और नेवी को ज्वाइन कर सकते हो एज अ ऑफिसर? वो exam NDA का exam होता है जिसको आप ट्वेल्थ के बाद क्रैक करके सीधा आप लोगों का एक लाइक आप ऑफिसर रैंक पे ज्वाइन कर सकते हो इन तीनों डिफेंस अकेडमीज को, है ना। तो कैसे आप लोगों को प्रिपेयर करना है NDA के exam के लिए, क्या इसका क्राइटेरिया होता है, कैसे कैसे कौन कौन से सब्जेक्ट होते हैं, क्या क्या चीजें आती है आपके exam में, वो सारा कुछ आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं। और कैसे टेंथ और इलेवेंथ ग्रेड, जो भी बच्चे अभी टेंथ का exam दिए या जो बच्चे टेंथ में, कैसे आप इसी ग्रेड में रह के अपना उस exam के लिए प्रिपेयर कर सकते हो। तो फटाफट से बढ़ते हैं आगे बिना किसी देरी के साथ, लेकिन इस वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, ताकि ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस आप लोगों को पता चलते रहे टाइम टाइम पे। ठीक है भैया, चलो सबसे पहले अगर मैं बात करूं NDA exam की, तो मैं आपको इसका फुल फॉर्म बता चुका हूं, that is National Defence Academy. ये exam बच्चा कब लिखता है, सबसे पहले ये सुन लो। ये exam बच्चा लिखता है जब वो ट्वेल्थ ग्रेड पास कर जाता है, जब वो ट्वेल्थ का exam दे देता है तो तब वो बच्चा इस exam के लिए एलिजिबल होता है। आप इलेवेंथ में रह के भी इस exam को लिख सकते हो, बट आपका अगर पास भी हो गए तो भी आपकी ज्वाइनिंग नहीं हो पाएगी, क्योंकि इसका क्राइटेरिया होता है कि बच्चा ट्वेल्थ पास होना चाहिए। ठीक है, फिर इसमें आता है आपके पास आर्मी, एयरफोर्स और नेवी के तीन चीजों के लिए आपके, और एक ऑफिसर ट्रेनिंग अकेडमी के लिए भी होता है। ट्वेल्थ ग्रेड में अगर आप लोगों के पास साइंस स्ट्रीम होती है, यानी कि फिजिक्स और मैथ्स होता है, तो आप लोग एयरफोर्स और नेवी के लिए एलिजिबल होते हो। लेकिन अगर आप लोगों के पास साइंस स्ट्रीम नहीं होती है, फिजिक्स और मैथ्स नहीं होता है, तो आप लोग एयरफोर्स और नेवी के लिए एलिजिबल नहीं होते हो। आर्मी में आप जा सकते हो, ओटीए ऑफिसर ट्रेनिंग एकेडमी के लिए आप एलिजिबल रहते हो, लेकिन आप लोग एयरफोर्स और नेवी के लिए आपके पास फिजिक्स और मैथमेटिक्स दोनों होने चाहिए, ठीक है। अब अगर आप आर्मी के लिए भी प्रिपेयर करना चाहते हो और आपके पास साइंस स्ट्रीम है, फिजिक्स और मैथ्स है, तो भी आप एलिजिबल हो। अगर आपके पास साइंस स्ट्रीम है तब तो आप हर चीज के लिए एलिजिबल हो, लेकिन साइंस स्ट्रीम नहीं है, फिजिक्स मैथ्स नहीं है, तो आप लोग नेवी और एयरफोर्स के लिए एलिजिबल नहीं रहोगे बस, ठीक है भैया। अच्छा, इसका जो एज लिमिट होता है वो साढ़े सोलह साल से उन्नीस साल तक की एज लिमिट वाले बच्चे इस exam को लिखते हैं। तो आप समझ रहे हो, अगर किसी बच्चे ने साढ़े सोलह साल की उम्र में ये exam लिखा और उसने पहले ही अटेम्प्ट में क्रैक कर दिया, तो सत्रह साल की उम्र में लगभग उस वो एक सेना के एक बड़े अधिकारी के तौर पर नियुक्त हो जाएगा। मतलब समझ रहे हो, है ना, सत्रह साल की उम्र में उसकी एक जॉब लग चुकी होगी। मतलब पहले तो ट्रेनिंग होती है, है ना, पहले उनका तीन साल का ट्रेनिंग होता है, फिर एक साल का ऑफिसर लाइक देहरादून में उनका आ, एक ऑफिसर ट्रेनिंग का वो होता है, है ना। तो लेकिन आप इस चीज को समझो कि सत्रह बीस उन्नीस बीस साल की उम्र में वो एक जवान तैयार हो जाता है जो अपने देश के लिए, जो अपने देश की सीमाओं पे आ, मतलब नियुक्त हो जाएगा इतनी कम उम्र में, है ना। और ये जो exam है ना, मेरे लिए ये exam सबसे one of the best exam है। इसका डिफिकल्टी लेवल आईआईटी जेई जितना तो नहीं होगा, बट ये one of the like respected job होती है, है ना। सेना में जाना मतलब बहुत अपने आप में ही बहुत बड़ी बात होती है। अब समझो कि कैसे आप इसके लिए प्रिपेयर कर सकते हो, लेकिन उससे पहले आप एक exam के पैटर्न को समझो। मैं खुद NDA का exam बहुत बार लिख चुका हूं, बहुत बार मेरा रिटर्न क्लियर हुआ है, एसएसबी में मैं कॉन्फ्रेंस तक बहुत बार पहुंचा हुआ हूं, तो मुझे इस exam की बहुत डेप्थ में नॉलेज है, मुझे पता है कि किस तरीके से आप लोग प्रिपेयर कर सकते हो, और जो गलतियां मेरे से हुई है वो मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा, आपको क्या नहीं करना है, ठीक है। तो सबसे पहले आप सिलेबस को समझो। आपके पास दो तरह के exam होते हैं। इस इस exam को NDA क्रैक करने के लिए आपको दो प्रोसीजर को फॉलो करना होता है। सबसे पहले आपका रिटन exam होता है, फिर आपका एसएसबी इंटरव्यू होता है। रिटन exam आपका मैथमेटिक्स और जनरल एबिलिटी टेस्ट का होता है। मैथमेटिक्स आपके पास 300 मार्क्स का होता है और जनरल एबिलिटी जीएटी आपके पास 600 मार्क्स का होता है। अब ये जीएटी जो होता है ये दो पार्ट्स में डिवाइडेड होता है बेटा। <coughs> मैथमेटिक्स तो अलग अकेला मैथमेटिक्स होता है, इसमें आपके पास इलेवेंथ और ट्वेल्थ ग्रेड का मैथमेटिक्स पूछा जाता है। और ये जो होता है इसमें आपके पास इंग्लिश का exam होता है, दो सेक्शन होते हैं। सेक्शन ए में इंग्लिश का exam होता है जो कि 200 मार्क्स का होता है, और दूसरा जो होता है आपके पास जनरल नॉलेज का होता है। इसमें आपके पास फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और बायोलॉजी का उतना पार्ट नहीं होता है, but physics, chemistry, most biology के थोड़े बहुत छोटे मोटे क्वेश्चन होते हैं। जीके होता है इसमें आप लोगों के पास, हिस्ट्री, पॉलिटी, सारे सब्जेक्ट्स होते हैं, हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, सारे सब्जेक्ट्स पूछे जाते हैं। जनरल नॉलेज होता है बेसिकली, ठीक है ना। बट 200 300 मार्क्स का मैथमेटिक्स अकेला होता है, 200 मार्क्स का इंग्लिश अकेला होता है, बाकी आपके पास ये सब्जेक्ट के सवाल पूछे जाते हैं।
फिर फिर अगर हम बात करें, अगर आपने रिटन exam क्लियर कर दिया तो आपका होता है एसएसबी इंटरव्यू। और ट्रस्ट मी गाइस, अगर आपने इलेवन ट्वेल्थ ग्रेड सही से पढ़ा होगा ना, रिटन exam क्लियर करना उतना बड़ा टास्क नहीं होगा, बट इंटरव्यू के लिए आपको अभी से प्रिपेयर करना है। ये तो आप जब इलेवेंथ ट्वेल्थ ग्रेड में सीखोगे ना, इसके बारे में तो आप तब समझ जाओगे, लेकिन आपको आपको समझ में आ रहा है ना, टेंथ ग्रेड में आपको हिस्ट्री का ध्यान रखना है, पॉलिटी का ध्यान रखना है, ज्योग्राफी का ध्यान रखना है, जीके का ध्यान रखना है, है ना, बायोलॉजी का थोड़ा थोड़ा ध्यान रखना है, फिजिक्स केमिस्ट्री तो वो इलेवन ट्वेल्थ ग्रेड की पूछ लेगा आप लोगों से, लेकिन आपके पास ये सारे के सारे ये टेंथ ग्रेड के ही पूछे जाएंगे, वो हिस्ट्री टेंथ से रिलेटेड है ना, टेंथ तक जो भी आपने पढ़ा होगा, तो इसका आपको अभी से प्रिपरेशन करना पड़ेगा। मैथमेटिक्स बहुत बेसिक सा होता है, इलेवन ट्वेल्थ का होता है, है ना, इसमें नाइन टेंथ के क्वेश्चंस नहीं आते, बट ये चीज़ है। लेकिन एसएसबी के लिए ना आपको अपने पर्सनैलिटी पे अभी से काम करना पड़ेगा। बहुत सारे बच्चे रिटन exam क्लियर कर लेते हैं, मैंने भी बहुत बार रिटन exam क्लियर किया है, लेकिन हम यहाँ पे फंस जाते हैं। क्यों? क्योंकि हमने कभी इस चीज़ के बारे में सोचा ही नहीं होता है कि किस तरीके से हमें इंटरव्यू देना होता है। और ये नॉर्मल जो आप सुनते हो ना ऑफिस कंपनियों के जो इंटरव्यू होते हैं वो नहीं होता है बाबू। ये ये अगर ये यूपीएससी exam कंडक्ट कराता है तो यूपीएससी जैसे आपके आईएएस आईपीएस लेवल के जो इंटरव्यूज होते हैं ना, उसी टाइप का ये इंटरव्यू होता है बेटा यहाँ पे, है ना। यहाँ पे आपका साइकोलॉजिकल टेस्ट होता है, ग्रुप डिस्कशन होता है, जीटीओ टास्क होता है, कुछ फिजिकल फिटनेस के टास्क होते हैं, पर्सनल इंटरव्यू होता है, और इस पूरे की वेटेज होती है आपके पास 900 मार्क्स की। अब पहले मैं ये बता देता हूं आपको कि आपको अपनी पर्सनैलिटी पे कैसे काम करना है। देखो, आपके पास कुछ हैबिट्स होनी चाहिए, रीडिंग की हैबिट आपके अंदर जरूर होनी चाहिए। इससे क्या होता है, आपका दिमाग सही तरीके से काम करता है, जो मेरे अंदर बिल्कुल भी नहीं थी, है ना। अगर आपको फियर है किसी चीज को बोलने की, अभी तो मैं मतलब लोगों के सामने, सौ लोगों के सामने बात कर सकता हूं, लेकिन पहले मेरे अंदर ये नहीं था, है ना। तो आपके अंदर वो स्किल्स होनी चाहिए कि आप कभी भी शाई ना करो, क्योंकि ग्रुप डिस्कशन जब होता है ना, वहां पे बहुत सारे लोग होते हैं और पैनल भी होते हैं, है ना, कैंडिडेट्स भी होते हैं और पैनल भी, पैनल के आठ से दस लोग पैनल के होते हैं, और फिर आप लोग मतलब जो भी आपके सहपाठी होते हैं, पंद्रह बीस लोग आपके सहपाठी होते हैं। ग्रुप डिस्कशन में जो बच्चा शाई होगा वो कभी नहीं बोल पाएगा, है ना, और वहीं पे आप रिजेक्ट हो जाते हो। तो मेक श्योर कि आप लोग अपनी पर्सनैलिटी पे काम करना अभी से शुरू करो। न्यूज़पेपर जरूर पढ़ना, न्यूज़पेपर से दो चीजें अच्छी होंगी, आपकी जीके अच्छा होगा, है ना, जनरल नॉलेज आपका अच्छा होगा, दूसरा आपकी रीडिंग की हैबिट बढ़ेगी। और आप लोग कोशिश ये करो कि अपने शीशे के सामने खड़े होके किसी भी टॉपिक पे आप बोलना शुरू करो। जैसे आपने जो जो देश दुनिया में चल रहा है, लेट से अगर ग्लोबल वार्मिंग का टॉपिक है, क्योंकि ऐसे टॉपिक्स आते हैं आपके पास जिनके ऊपर आपको तीन मिनट का स्पीच देना पड़ता है, लेकिन जो बच्चा शाई होगा वो कुछ बोल ही नहीं पाएगा, है ना। तो शीशे के सामने खड़े होकर चीजों को बोलो, इससे आपकी पर्सनैलिटी ग्रूम होती है। और जब आपने अपनी पर्सनालिटी पे काम करना सीख लिया ना, अगर आपकी पर्सनालिटी अच्छी हो गई, आप आप कॉन्फिडेंट, आपके अंदर एक कॉन्फिडेंट व्यक्तित्व अगर आ गया है, तो ये exam, ये जो एसएसबी का इंटरव्यू है, ये आप क्रैक कर सकते हो।
ठीक है। अपने आसपास की चीजों को एनालाइज करो, समझो, है ना। इंटरव्यू से रिलेटेड, एसएसबी के इंटरव्यू से रिलेटेड, इसके लिए तो अभी से काम करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप सोच रहे हो जब मेरा रिटर्न क्लियर होगा तब मैं इसकी कोचिंग लूंगा या ये करूंगा वो करूंगा तब इस पे मेहनत करूंगा, नहीं हो पाएगा। मेरे से भी यही मिस्टेक हुआ था, है ना। अगर आप लोग आज से ही अपनी पर्सनैलिटी पे काम करोगे तो वो दो साल बाद निखर कर बाहर आएगी। जैसे जब मैंने प्रिपेयर किया था इंटरव्यू का, उस टाइम पे कुछ नहीं हुआ, लेकिन अभी मैं इतना कॉन्फिडेंट हूं, अगर मैं आज की डेट में इंटरव्यू में बैठता हूं तो मैं आराम से क्रैक कर दूंगा, है ना। तो इस चीज पे काम करना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो मेक श्योर कि आप लोग इस चीज पे अभी से काम करो, ठीक। थोड़ा सा मैथ्स का सिलेबस बता दे तो आपके पास एल्जेब्रा है, ट्रिग्नोमेट्री है, एनालिटिकल ज्योमेट्री है, डिफरेंशियल कैलकुलस है, इंटीग्रल कैलकुलस है, वेक्टर है, स्टैटिस्टिक्स और प्रोबेबिलिटी। ये इलेवन ट्वेल्थ ग्रेड के लेवल का आएगा। एल्जेब्रा आपके पास नाइन टेंथ का नहीं आएगा, ट्रिग्नोमेट्री नाइन टेंथ की नहीं आएगी, इलेवन ट्वेल्थ की आएगी, बट उस पर काम करना, इलेवन ट्वेल्थ ग्रेड में काम करना। अभी जो काम करना है वो इस पे काम करना है, इंग्लिश पे काम करना है, इंग्लिश की ग्रामर पे काम करना है, क्योंकि इलेवन ट्वेल्थ ग्रेड में अगर आप साइंस स्ट्रीम ले लोगे तो हो सकता है इंग्लिश को आप उतना टाइम ना दे पाओ, बट इंग्लिश पे अभी से फोकस करो, बात करने की कोशिश करो लोगों से इंग्लिश में, है ना। कॉन्फिडेंट होना चाहिए, ये नहीं कि यार वहां पे जीडी ग्रुप, ग्रुप डिस्कशन चल रहा है और हम हिंदी में अपनी कहानी सुना रहे और बाकी बच्चे इंग्लिश में बात कर रहे हैं, हम हिंदी में सुना रहे हैं, और उसके बाद क्या नाम है, आ, मतलब हम इंग्लिश में बोलने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन बोल ही नहीं पा रहे, है ना। शीशे के सामने खड़े होके स्पीच, स्पीच की प्रैक्टिस करो, ठीक है। उसके बाद जनरल नॉलेज 400 मार्क्स का होता है, इस पे आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स ये बेसिक लेवल की आती है, नाइन टेंथ ग्रेड की आती है। तो नाइन टेंथ ग्रेड का फिजिक्स, केमिस्ट्री, है ना, physics, chemistry eleven twelfth grade का भी आ जाता है। जनरल साइंस आपके पास टेंथ ग्रेड तक की आएगी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, करंट अफेयर्स ये आपके पास टेंथ ग्रेड तक का आएगा। करंट अफेयर्स जो है ना, ये जो करंट अफेयर्स है ये न्यूज़पेपर तो आप पढ़ रहे हो, लेकिन जब भी आपका एग्जाम होगा उससे छह महीने पहले की करंट अफेयर्स जरूर पढ़ के जाना, ठीक है। ये चीज है। Strength your academic <coughs> foundation, focus on strengthening your understanding of mathematics, science and English, है ना। साइंस, मैथ्स और इंग्लिश पे ही ज्यादा जोर देना आपको, लेकिन बेसिक आपको देखो इलेवन ट्वेल्थ ग्रेड में जब आप मैथ्स पढ़ोगे, फिजिक्स पढ़ोगे, केमिस्ट्री पढ़ोगे, तो उसका जो बेसिक है वो नाइन्थ टेंथ ग्रेड में ही छुपा होता है। तो आपको यहीं से धीरे धीरे अपना सब्जेक्ट एकेडमिक फाउंडेशन भी बनाने की कोशिश करना है, क्योंकि NDA के सिलेबस में आपके पास फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स आएगा, है ना। हालांकि सवाल आपके पास इलेवन ट्वेल्थ ग्रेड के आएंगे मैथ्स के, है ना, फिजिक्स के, केमिस्ट्री के, बट इंग्लिश के आपके पास बेसिक आएगी ग्रामर, जनरल साइंस आपके पास बेसिक आएगी, हिस्ट्री, पॉलिटी ये बेसिक आएंगे, बट मैथ्स, फिजिक्स और केमिस्ट्री का जो फाउंडेशन है इलेवन ट्वेल्थ ग्रेड का वो आपके पास नाइन टेंथ में छुपा हुआ है, ठीक है। जनरल नॉलेज और इसको करंट अफेयर्स को तो अभी से आपको प्रिपेयर करना है, अपना फोकस करना है एसएसबी इंटरव्यू के उस पे, है ना।
अब आगे बढ़ने से पहले एक और जरूरी बात आप लोगों को मैं बता देता हूं कि यार जो भी बच्चा इलेवेंथ ग्रेड में इस वीडियो को देख रहा है, जो बच्चा अभी इलेवेंथ ग्रेड में आया, तो आप लोगों के लिए vedantu का एक कोर्स है बेटा, विच इज दृष्टि जेई, है ना। ये कोर्स का प्राइस है पांच हजार रुपए सिर्फ पूरे साल भर के लिए, ठीक है। पूरे साल भर का ये प्राइस है पांच हजार रुपए, जिसमें आपके ये सारे टीचर्स, ये सारे यूट्यूब के महारथी, आपने इन टीचर्स को कहीं ना कहीं देखा होगा, इन टीचर्स का इंट्रोडक्शन का जरूरत नहीं है, क्योंकि आप मैथ्स का कोई भी टॉपिक सर्च करो यूट्यूब पे आपको हर्षप्रियम सर का वीडियो जरूर दिखेगा, फिजिक्स का कोई भी टॉपिक सर्च करो विनय सर का वीडियो दिखेगा, केमिस्ट्री का कोई भी टॉपिक सर्च करो शिल्पी मैम का दिखेगा। तो ये टीचर्स आप लोगों को इस बैच में पढ़ाने वाले हैं, जो बैच आप लोगों का स्टार्ट हो चुका है पंद्रह मई से, अभी भी ज्यादा टाइम नहीं हुआ है। आप इस बैच में अगर एनरोल करते हो तो आपका NDA के लिए भी आप प्रिपेयर कर सकते हो, क्योंकि अगर आपने जेई के लिए प्रिपेयर कर लिया ना तो NDA के लिए आसानी से उसका exam आप आसानी से क्रैक कर सकते हो, क्योंकि यहां पे आपको कुछ ट्रिक्स बताई जाएंगी कि कैसे क्वेश्चंस को फटाफट विद इन टाइमलाइन में आप सॉल्व कर सकते हो। तो मेक श्योर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, लाइव क्लासेस होंगी, डेली लाइव क्लासेस होंगी, असाइनमेंट्स मिलेंगे और ई बुक्स मिलेंगे आपको जो आपकी अलग-अलग कॉम्पिटिटिव exam के प्रिपरेशन के लिए काम आएंगी। तो मेक श्योर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है ना, दृष्टि जेई का लिंक, उस लिंक पे क्लिक करके आप लोग खुद को एनरोल कर सकते हो। एक अलग से क्लास टीचर होगा जो आपके सिर्फ और सिर्फ डाउट सॉल्व करे, करेगा, ठीक है जी। तो ये चीज है। बाकी साथ के साथ आपको अपनी फिजिकल फिटनेस पे भी ध्यान देना है, है ना। किसी स्पोर्ट्स में रनिंग वगैरह, डेली पार्क जाके थोड़ा एक्सरसाइज किया करो, थोड़ा रनिंग किया करो, थोड़ा लॉन्ग जंप, हाई जंप, ये सारी चीजें होती है वहां पे, है ना। तो मेक श्योर कि आप लोग इन सभी चीजों को जरूर प्रिपेयर करना, ठीक है भाई। उसके अलावा मॉक टेस्ट और टाइम मैनेजमेंट, ये तो खैर तब का है जब आपका सिलेबस खत्म हो जाएगा, उसके बाद आप रेगुलर बेसिस पे मॉक टेस्ट देते रहो और अपना टाइम देखते रहो कि क्या मैं सही तरीके से सही टाइम पे खत्म कर रहा हूँ चीज़ों को नहीं। लेकिन एज अ टेंथ ग्रेड का स्टूडेंट, एज अ इलेवेंथ ग्रेड का स्टूडेंट, आपको दो चीज़ों पे काम करना है, एक अपनी पर्सनालिटी पे, एक अपनी जनरल नॉलेज, क्योंकि मेरा जीके बहुत वीक था, बहुत वीक था, ठीक है। History, polity, geography, general science जो होती है उस पर काम करना है, मैथ्स के बेसिक फॉर्मूलोज पे अच्छे से फाउंडेशन करना है, तभी आपको इलेवेंथ ग्रेड में साइंस मिलेगी, है ना। इलेवेंथ ग्रेड में साइंस मिलेगी तो आप लोग इस exam के लिए एलिजिबल होगे, है ना। और I wish कि आप लोग इस exam को जरूर क्रैक करो, क्योंकि देश की सेवा करने का मौका ना सबको नहीं मिलता है, ठीक है। So yes guys, this is all about for this session. बाकी आपको इस exam से रिलेटेड कोई भी चीज़ मुझसे पूछनी हो, आप लोग मुझसे इंस्टाग्राम पे कनेक्ट कर सकते हो, ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है। बाकी मेक श्योर गाइस इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना ऐसे ही धमाकेदार सेशंस के लिए, ठीक है जी। चलो बाय बाय।